बारत रोस्टेलिया के वीच चल रही चार मैचों की टैस सिरीज का पहला मैच एडिलेट में केला जा रहा है और आपको बताते हैं कि पहले मैच के दूसरे दिन और स्टेलिया ने साथ विकिट गवा करे 191 रन बनाए बारत ने पहले दिन 200 रनों का स्कोर घड़ा करा था इस मैच के दूसरे दिन कुछ ऐसे खिलाडी है जो मैच के हीरो बन गए तो चलिए एक बार नज़र डालते हैं दूसरे दिन के खेल के चार हीरो पर तो यहाँ पर पहले नमबर पर आते हैं आर अश्विन आपको बता दें कि मैच में अश्विन ने 33 ओवर में 50 रन देकर 3 विकेट लिये अश्विन के सामने ऑस्टेलियाई बलेबाज कभी भी सहज नहीं नज़र आए अश्विन के खाते में मारकस हैरिस उस्मान ख्वाजा और शान मौर्स के विकेट आए वहीं इस लिस्ट में दूसरे नबर पर आते हैं ऑस्टेलियाई बलेबाज ट्रेविस हैट बता दें कि हैट ने 149 गेंदों पर 61 रन बना कर क्रिस पर बने हुए है दिन का खेल ख़त्म होने तक भारती गेंदबाज हैट को आउट नहीं कर सके वहीं इस हीरो की लिस्ट के तीसरे नमबर पर आते हैं भारती टीम के तेज गेंदबाज इशान शर्मा उन्होंने पहले ही ओवर में ऐस्टेलिया को इरॉन फिंच के रूप में एक बड़ा जटका दिया था टीम पैन को आउट किया इस तरह से इशान शर्मा ने उस्टेलिया के किलाव 50 टेस विगेट का आंकड़ा भी पूरा कर लिया वहीं इस लिस्ट में चौथे नमर पर आते हैं बारते टीम के तेज गेंदबाज जस्परीद बुम्रा जस्परीद बुम्रा ने इस मैच में सबसे तेज गेंदबाज डाली बता दें आपको कि एडिलेट में अभी तक जस्परीद बुम्रा ने सबसे तेज गेंद डाली ह बता दें कि जस्परीत उम्रा ने 153.25 किलो मेटर पर आर की रफ्तार से गेंद डाल लिया है और ऐसे में यह देखना दिल्चस्प रहेगा कि कल से शुरू होने वाले तीसरे दिन में और कितने रिकॉर्ड बलते हैं नेक्स्वाइन स्पोर्डेक से गॉर्फ कि पोग